हाई प्रेंज अरगे वोमे चैनल र्सलिंग बाच्चा मैं हूई यश तो इस वडियो में हम बात करेंगे चौन मौक्षली की पौज बड़ी अप्डेट के बारे में और रूमन रेंज की चैंपियोंशिप अप्डेट के बारे में भी दोस्तो आखिर कौन सी बड़ी से end तक दरूर देखिए और दोस्तों आप हमारी चैनल wrestling बाज़ों को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के बाज़ों में जो बैल आइकन है उसे प्रेस करके all पर क्लिक करिए तक के हमारी ताइडल मैच एड़ करने के लिए Extreme Rules पे-पर व्यू में दोस्तों लास्ट SmackDown में Cezaro एंड Nakamura ने अटेक किया था New Day को और उन दोनों को टेबल पर अटेक कर दिया था और स्लैम दे दिया था और इसी के वज़े से एक स्टिपूलेशन वाली मैच बुक हो सकती है Extreme Rules में और वो यह होगी Nakamura & Cezaro vs New Day and that will be for SmackDown Tag Team Championships और यह होगी मैच एक टेबल मैच तो कि WWE ने यह फिनिश दिगाया है कि वो लोग लैंड कर रहे है टेबल पर ऐसा WWE ने परपसली बुक किया है ताकि इन दोनों की टेबल मैच हो सके at Extreme Rules तो फिरा में देखना होगा कि आखिर कौन जीता है यह मैच और क्या Cezaro और नाका मुरा बन जाते हैं New Day रिटेन करते हैं अपने SmackDown Tag Team Championships चली अब बात करते हैं नेक्स बड़ी अपडेट के बारे में जो जुड़ी है The Big Dog Roman Reigns से दोस्तों जैसे आपको बता है कि WrestleMania 36 में Roman Reigns vs Goldberg की मैच होने वाली थी for Universal Championship बर Roman Reigns के पीछे हटने के बाद उनकी इस प्लेस ले ली थी Braun Strowman ने और ऐसे फिर Braun ने हरा दिया कोलबर को और चीत लिया Universal Championship तो दोस्तों हमें ये अपडेट मिली है कि अगर Roman Reigns इन टाइम वापिस आ जाते थे अगर Summer Slam के लिए तो उनके प्लांस होते थे कि वो फेस करते थे Braun Strowman को या Bray White को for Universal Championship पर ऐसा लग रहा है कि Roman Reigns शायद मिस कर देंगे इस साल का Summer Slam तो दोस्तों ये प्लांस से Roman Reigns के अगर वो रहते तो वो डेफिनिटली कंपीट करते थे for Universal Championship अगेंस ब्रॉन या फिर The Fiend एके ब्रे वाइट और दोस्तों ये हो जाता Summer Slam में कि Braun Strowman या फिर Bray White एके दा Fiend को हरा कर Roman Reigns शीच जा जिसे Universal Championship and that too after a long time but unfortunately शायद Roman Reigns नहीं आएंगे इस साल के Summer Slam में तो ये काफी बड़ी ब्लो है WWE के लिए तो फिर देखना काफी इंटरस्टिंग होगा कि Roman Reigns कभी आते हैं WWE में चलिए बात करते हैं Mega Update के बारे में जो जोड़ी है John Moxley से दोस्तों AEW All XQ Wrestling के चैंपियन है Dean Ambrose एके John Moxley और उन्होंने Brian Cage को हरा दिया है और रिटेन कर लिया अपना AEW World Championship जो काफी इंप्रेसिव बात है पर उनके रिलेटेड एक बहुत बड़ी बात कई है EC3 ने आपको पता है कि जब जब EC3 WWE में अपियर होते थे उन्हें अच्छी बुकिंग मिली ही नहीं है उनका एक शॉट प्रोग्राम था वे Dean Ambrose पर उसके बात से उनका डाउनफॉल शुरू हुआ था तो EC3 ने एक्स्प्लेइन किया क्या खिर क्या हुआ था तभी EC3 ने PW Insider से इंटर्व्यू दिया और वाप और उन्होंने ये कहा कि Dean Ambrose से contract sign नहीं किया था और वो जाने वाले थे WWE से इसलिए WWE को उनको सबक सिखाना था और उन्हें एक टैफ से heel दिखाना था और EC3 को face और इसलिए EC3 versus Dean Ambrose की match रखे गई थी जहाँ पर EC3 ने win हासिल कर ली थी और WWE वाले ये चाहते थे कि EC3 को cheer मिले और Dean Ambrose को boo मिले बड़ ऐसा हुआ नहीं WWE का यही intention था forcefully कि EC3 एक baby face बनकर निकले और Dean Ambrose heel बनकर बट Dean Ambrose को people boo नहीं कर रहे थे क्योंकि वो Dean Ambrose को काफी पसंद करते थे और Dean Ambrose भी काफी अच्छे person है to work with पर EC3 ने Dean Ambrose को हराय था roll up से so EC3 ये चाहते थे कि उन्हें एक baby face response मिले या फिर ये चाहते थे कि अगर कोई baby face है तो उसे heel बारा response मिले जैसे John Cena या फिर Roman Reigns को मिलता है अगर ऐसा होता तो वो एकदम money गाए बनते और वो एक draw बनते जैसे Roman Reigns और John Cena है पर हुआ क्या एकदम उल्टा उस match के बाद वो एक heel निकर के वापिस आए और उसके बाद फिर Dean Ambrose ने उन्हें हरा दिया था और उसके बाद फिर उनका career का downfall चालू हो गया तो दोस्तों यह था कहना EC3 का on Dean Ambrose दोस्तों EC3 एक काफी gold talent थे जिसका use अच्छी तरह के से किया जाना चाहिए था और उन्हें release कर दिया मैं तो चाहता हो कि वो जहां भी जाए काफी successful हो क्योंकि उनमें काफी talent है इन vanilla midgets से तो लाग गुना बैटर है EC3 जितना vanilla midgets में invest किया जाता है अगर उसका 20-30% भी EC3 में invest किया जाता तो वो आज बड़े star होते बड़ एनिवेज यहर वी आर स्टक विद रिकोशेट, सेटरेक एन हमबर्टो तो फिर हमें देखना होगा कि EC3 का क्या होता है future in the coming time तो दोस्तो आप को जी comment section में बताइए कि आपको कैसे लगे हमारे वीडियो और मिले comment section में यह बताइए फर्स्ट, आप कि इतने excited है extreme rules के लिए सेकेंड, क्या आप sad है Roman Reigns की news सुनकर and third, आपका कैसे reaction है EC3 के statement पर on John Moxley aka Dean Ambrose So guys, please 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 like, comment, share and subscribe to our channel Wrestling Badger, peace out